हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम samajik vigyan के महत्वपूर्ण वायरल प्रश्न को देखेंगे, जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, जो आज प्रश्न कराने वाले हैं आपके बोर्ड के एग्जाम में हूबहू प्रश्न आएंगे फ्रेंड्स, तो आप वीडियो को बस अंत तक देखिएगा। फ्रेंड्स, अब आपके पास अंतिम मौका है। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि 16 फरवरी से आप सभी का बोर्ड का एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपके पेपर के लिए samajik vigyan के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं आज इस वीडियो में हम देखेंगे, जो आपके पेपर में हूबहू यही प्रश्न छपेंगे। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने पहला सवाल है। देखिए, यहाँ देख सकते हैं कि वंदे मातरम गीत के रचयिता कौन थे। फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्जाम में ये प्रश्न कम से कम 5 से 6 बार आ चुका है। ठीक है, जितने भी प्रश्न कराएंगे फ्रेंड्स आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीटेड हुए क्वेश्चन है। ठीक है, तो आप इसका बताइएगा कि वंदे मातरम गीत के रचयिता कौन थे, जिसका ऑप्शन है रविन्द्रनाथ टैगोर थे, सोहनलाल द्विवेदी या बंकिम चंद्र चटर्जी या रामधारी सिंह दिनकर। तो फ्रेंड्स, जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से पता होगा आप उसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो फ्रेंड्स, इसका सही जवाब होगा बंकिम चंद्र चटर्जी। तो वंदे मातरम गीत के रचयिता कौन थे? बंकिम चंद्र चटर्जी थे। चलिए, आपके सामने अगला सवाल है। देखिए यहाँ पे, करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो फ्रेंड्स, ये भी आपके एग्जाम में कम से कम 7-8 बार आपके बोर्ड के एग्जाम में हर साल ये प्रश्न बन चुका है कि करो या मरो का नारा किसने दिया था, जिसका सही, जिसमें ऑप्शन है आपका सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह या महात्मा गांधी। तो फ्रेंड्स, जो करो या मरो का नारा दिए थे महात्मा गांधी ने दिया था, तो इसका सही जवाब होगा महात्मा गांधी। आपके सामने अगला सवाल है कि महामंदी का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था। ठीक है, महामंदी कब आया था फ्रेंड्स, तो इसका सही जवाब बताएं फ्रेंड्स। देखिए, इसका ऑप्शन है 1919, 1924, 1929 या 1934। तो फ्रेंड्स, इसका सही जवाब होगा 1929। महामंदी का प्रारंभ कब हुआ था फ्रेंड्स? 1929 में हुआ था। आपके सामने अगला सवाल है कि लाल पीली मिट्टी पाई जाती है। तो फ्रेंड्स, लाल पीली मिट्टी कहाँ पे पाई जाती है, इसका आप जवाब कमेंट बॉक्स में लिखिए कि लाल पीली मिट्टी पाई जाती है दक्कन के पठार में पाया जाता है, मालवा के पठार में, ब्रह्मपुत्र घाटी में या थार के रेगिस्तान में। तो फ्रेंड्स, जो लाल पीली मिट्टी जो अधिक मात्रा में पाई जाती है मालवा के पठार में पाया जाता है, तो इसका सही जवाब होगा मालवा के पठार में। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले सवाल को देखते हैं जितने भी प्रश्न लिए गए हैं फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, यदि आप पढ़ाई करते होंगे तो आपको पता होगा कि ये प्रश्न आपकी बोर्ड के एग्जाम में हर साल रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। अब देखिए आपका पांचवा नंबर का सवाल है कि कौन अजैविक संसाधन है, ठीक है। इसमें से अजैविक संसाधन बताना है आपको कि जैसे चट्टानें, पशु, पौधे, मछलियाँ। तो फ्रेंड्स जो अजैविक संसाधन है वो कौन सा है आप बता सकते हैं। तो इसका सही जवाब होगा ए। तो अजैविक संसाधन कौन है फ्रेंड्स? चट्टानें जो है अजैविक संसाधन के अंतर्गत आते हैं। आपका अगला सवाल है कि भारत में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है? देखिए friends very very important VVI प्रश्न है आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए। सामाजिक विज्ञान में ये प्रश्न जरूर छपेगा इस साल कि भारत में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है? मिजोरम, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या गुजरात। तो सबसे ज़्यादा वो जो वन क्षेत्र वाला राज्य है फ्रेंड्स, जहाँ पे सबसे अधिक मात्रा में वन पाए जाते हैं, वो राज्य आपका है मध्य प्रदेश। तो इसका सही जवाब होगा मध्य प्रदेश, यानी मध्य प्रदेश में वन बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। आपके सामने अगला सवाल है कि नागा अर्जुन सागर परियोजना किस नदी पर बना है? देखिए फ्रेंड्स इसको ट्रिक से आप याद रख सकते हैं कि नागा अर्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित होता है। तो देखिए फिर नागा जो होते हैं थोड़ा सा नागा से हो जाते नाग, और नाग देखे होंगे तो ये क्या होता है कि थोड़ा सांवला टाइप होते हैं, काले टाइप होते हैं। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ सतलज, रिहंद, महानदी, कृष्णा। तो फ्रेंड्स देखिए कृष्णा सब कृष्ण भगवान को याद रख सकते हैं। कृष्ण का जो रंग होता है सांवला होता है, तो सांवला से अब नागार्जुन का रंग क्या होता है? सांवला होता है। तो कृष्ण का भी रंग सांवला होता है। तो इस तरह आप नागार्जुन सागर परियोजना कहाँ पे है? कृष्णा नदी पर। इस तरह आप ट्रिक के माध्यम से इसको याद रखिएगा, ठीक है, कि नागार्जुन, नागा का जो होता है, जो नाग होते हैं उसका क्या होता है? सांवला टाइप का रंग होता है। उस तरह कृष्ण, कृष्ण भगवान है उनका भी रंग कैसा है? सांवला है। तो इस ट्रिक से आप याद रख सकते हैं इस सवाल को, ठीक है। तो नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर है? कृष्णा नदी पर है, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका आठवां नंबर का सवाल है कि रिहंद बांध, वीवीआई प्रश्न है फ्रेंड्स, ठीक है, वीवीआई ये भी है कि रिहंद बांध परियोजना किस राज्य में बनाई गई है? इसका ऑप्शन है पंजाब में बनाया गया है, आंध्र प्रदेश में बनाया गया है, बिहार में बनाया गया है या उत्तर प्रदेश में बनाया गया है। तो फ्रेंड्स जो रिहंद बांध है आपका उत्तर प्रदेश में बनाया गया है, तो इसका सही जवाब होगा उत्तर प्रदेश। आपके सामने अगला सवाल है नौवां नंबर का कि भारत में आजी-, आजीविका का प्रमुख स्रोत है, यानी कि भारत में प्रमुख आजीविका, आजीविका का स्रोत क्या है? तो फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा कि भारत के जो अधिकतर, अ, संख्या है वो किस पर निर्भर है? तो वो अपना निर्भर है कृषि के कार्य पर, यानी कृषि कार्य सबसे ज़्यादा भारत में होता है। तो भारत में आजीविका का प्रमुख स्रोत क्या हो सकता है? तो कृषि हो सकता है। तो इसका सही जवाब होगा कृषि। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है जो दस नंबर का है कि श्वेत क्रांति। देखिए फ्रेंड्स, श्वेत क्रांति हुआ, हरित क्रांति हुआ, ये सब बोर्ड के एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछता रहता है कि श्वेत क्रांति संबंधित है, हरित क्रांति संबंधित है, ऑपरेशन फ्लड संबंधित है। ये दो तीन पॉइंट जो होता है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए फ्रेंड्स। ये भी वीवीआई प्रश्न है, ठीक है, ये भी कई बार आपके एग्जाम में रिपीट हो चुका है कि श्वेत क्रांति संबंधित है खाद्यान्न उत्पादन से, दुग्ध उत्पादन से, दलहन उत्पादन से या तिलहन उत्पादन से। तो फ्रेंड्स इसका आपका सही जवाब होगा कि श्वेत माने क्या, देखिए इसको ट्रिक से याद रखते हैं। श्वेत माने क्या होता है? सफ़ेद, और इसमें देख लीजिए सफ़ेद क्या होता है? तो सफ़ेद आपका दूध होता है। तो श्वेत क्रांति किससे संबंधित हो सकता है? दूध से। देखिए श्वेत क्रांति संबंधित है किससे? दुग्ध उत्पादन से। श्वेत माने आप याद रखिएगा, श्वेत माने सफ़ेद, और सफ़ेद क्या होता है? दूध होता है। तो श्वेत क्रांति किससे संबंधित? दुग्ध, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि कोलार संबंधित है। अब देखिए, अब देखिए इस तरह देखेंगे तो कोलार जैसे देखेंगे, कोलार संबंधित है कोयला से संबंधित है, सोना से या अभ्रक से या मैग्नीज से। अब इस प्रकार से यदि आप इस सवाल को नहीं पढ़ेंगे तो आप हंड्रेड परसेंटेज कह रहे हैं कि आप बोर्ड के एग्जाम में सवाल को गलती कर जाएंगे। इसलिए कि देखिए आप कोलार देखें तुरंत कोयला पे आ जाएंगे, ठीक है, कोलार से समझेंगे कोयला होता है, लेकिन ये गलत हो जाएगा। कोलार किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स आपका जो कोलार संबंधित है सोना से संबंधित है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? सोना। तो इस प्रश्न का सही जवाब हुआ बी ऑप्शन आपका सही है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने ये अगला सवाल है बारह नंबर का कि रानीगंज प्रसिद्ध है, यानी रानीगंज किसके लिए प्रसिद्ध है? कोयले के लिए, तांबे के लिए, बॉक्साइट के लिए, चूना पत्थर के लिए। तो फ्रेंड्स इसका जवाब आप बताएं कि रानीगंज किस लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स जो रानीगंज है आपका प्रसिद्ध है कोयले के लिए, तो इसका सही जवाब होगा कोयला। रानीगंज किस लिए प्रसिद्ध है फ्रेंड्स? कोयले के लिए प्रसिद्ध है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका सामने, आपके सामने यह तेरहवें नंबर का सवाल है कि पाइपलाइन परिवहन का संबंध किससे है, जिसका ऑप्शन है जल से, खनिज तेल से, बिजली से या इनमें से कोई नहीं। देखिए फ्रेंड्स जैसे ही आप पढ़ेंगे पाइपलाइन तो सोचते हो कि पाइपलाइन जो होता है उसमें जल प्रवाहित होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। पाइपलाइन जो परिवहन है जल से संबंधित नहीं है। पाइपलाइन के द्वारा जो होता है खनिज तेल, जैसे पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, केरोसिन तेल हो गया, इसको मंगाया जाता है, ठीक है। तो पाइपलाइन किससे संबंधित है आपका? खनिज तेल से संबंधित है। तो इसका सही जवाब होगा खनिज तेल। आपके सामने ये चौदह नंबर का सवाल है कि भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, ठीक है, इसको डायरेक्ट याद रखिएगा कि भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है, तो एन एच फोर्टी फोर यानी एन एच चौवालीस है। तो इसका सही जवाब होगा ए। तो राष्ट्रीय राज, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? एन एच फोर्टी फोर, ठीक है।
आपके सामने ये पंद्रह नंबर का सवाल है। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न लिए गए हैं आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए ये सभी प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। देखिए आपके सामने पंद्रह नंबर का है कि संविधान की आठवीं अनुसूची, ठीक है, आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है, ठीक है। फ्रेंड्स संविधान में आपकी टोटल बारह अनुसूचियां हैं, ठीक है, इसको भी याद रखिए कि संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं, बारह अनुसूचियां हैं। उसमें से आपकी जो आठवीं अनुसूची है उसमें भाषा कितनी है, उसमें टोटल बाईस भाषाएं हैं। इसका सही जवाब होगा सी वाला ऑप्शन कि बाईस भाषाएं हैं, ठीक है। आप याद रखिएगा, जरूर याद रखिएगा कि कितनी अनुसूचियां हैं, बारह अनुसूचियां हैं। उसमें से आठवीं जो अनुसूची है उस आठवीं अनुसूची में भाषाएं कितनी हैं, तो बारह भाषाएं हैं, ठीक है। देखिए आपके सामने ये सोलह नंबर का प्रश्न है, भारत में कुल कितने संघीय राज्य हैं, ठीक है। यहाँ पे दो प्रश्न आपको बताएंगे, एक पूछता है संघीय राज्य, एक पूछता है केंद्र शासित प्रदेश। तो भारत में कुल कितने संघीय राज्य, इसके पहले आपको बताते हैं कि भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो आपके टोटल केंद्र शासित प्रदेश इस समय नौ हैं, ठीक है। केंद्र शासित प्रदेश टोटल कितने हैं फ्रेंड्स, नौ हैं। और संघीय राज्य कितने हैं फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को थोड़ा सा आप गूगल पे सर्च कर लीजिएगा कि नौ है कि आठ, इसको आप कंफर्म कर लीजिएगा पहले, ठीक है। यहाँ पे हम संघीय राज्य आपको बताते हैं कि संघीय राज्य आपके इस समय वर्तमान में टोटल अट्ठाईस हैं, ठीक है। कितने संघीय राज्य हैं, अट्ठाईस संघीय राज्य हैं, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। सत्रह नंबर का सवाल है, धर्म के आधार पर राजनैतिक गठबंधन किसका रूप होता है? सामाजिक का अभाव है, ये सांप्रदायिकता है, वैज्ञानिक कारण है या आर्थिक समावेशन है। तो फ्रेंड्स इस सवाल का जो सत्रह नंबर, इसका सही जवाब होगा सांप्रदायिकता। धर्म के आधार पर राजनीतिक गठबंधन जो होता है सांप्रदायिकता का एक रूप होता है, ठीक है। इसका सही जवाब होगा आपका सांप्रदायिकता। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो अट्ठारह नंबर का है कि पेरियार रामास्वामी नायक कौन थे, यानी पेरियार जो रामास्वामी नायक हैं वो किससे संबंधित है, जैसे वैज्ञानिक हैं, शिक्षाविद थे या समाज सुधारक थे या लेखक थे, ठीक है। तो पेरियार रामास्वामी नायक किससे संबंधित है फ्रेंड्स, तो इसका जवाब बताएं आप। तो इसका जवाब होगा कि ये एक समाज सुधारक थे, तो इसका सही जवाब होगा समाज सुधारक। पेरियार रामास्वामी नायक जो है एक समाज सुधारक थे, ठीक है। चलिए अगले नंबर का सवाल देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर है कि नेपाल में लोकतंत्र की स्थापना कब हुई थी, ठीक है। नेपाल जो था उसमें लोकतंत्र की स्थापना कब हुई थी, जिसका ऑप्शन है दो हज़ार पाँच में, दो हज़ार आठ में, दो हज़ार छः में या दो हज़ार नौ में। तो फ्रेंड्स इसका आपका सही जवाब होगा दो हज़ार छः में। नेपाल में जो लोकतंत्र की स्थापना जो हुआ था आपका दो हज़ार छः में हुआ था। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो बीस नंबर का है कि विकास का महत्वपूर्ण घटक है, यानी कि इसमें बताना है कि विकास का महत्वपूर्ण घटक क्या है, यानी हम कैसे विकसित विकास कर सकते हैं। तो उसका देखिए आय या औसत आय, राष्ट्रीय विकास या उच्च विकास। देखिए फ्रेंड्स, हम विकास कब कर सकते हैं? जब मेरे पास धन होगा तभी तो हम विकास कर सकते हैं। तो इसका मतलब हुआ कि हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा जितने धन होगा तो उतने हम विकास की ओर अग्रसर होंगे। तो विकास का महत्वपूर्ण घटक क्या हो सकता है? तो आपका आय हो सकता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका विकास का महत्वपूर्ण घटक क्या है? आय। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके महत्वपूर्ण 20 बहुविकल्पीय प्रश्न आपको कंप्लीट कराए हैं और यही 20 में से आपके 100 परसेंटेज बता रहे हैं कि 20 का 20 आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आने वाले हैं। इसलिए इन सभी प्रश्नों का आप एक दो बार तीन बार देख के याद कर लीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।